जय हिंद एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं अनुज आप सभी का वेलकम करता हूं अड्डा 247 पर। तो सभी लोग एक बार जल्दी से लाइव आ जाएंगे, शुरुआत करते हैं आज का सेशन। जय हिंद टू ऑल ऑफ यू, आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार डिफेंस अड्डा 247 पर। तो सभी लोग एक बार जल्दी से लाइव आ जाइए, शुरुआत करते हैं आज का सेशन। प्यारे बच्चों, आज आपका मॉक थ्री होने वाला है और मैं चाहता हूं कि सारे बच्चे जल्दी से सेशन में लाइव आ जाएं। सारे बच्चे जल्दी से सेशन में लाइव आ जाएं। सेशन को स्टार्ट करते हैं। प्रशांत, एग्जाम कब है? बेटा एग्जाम है बीस तारीख को। पुरुषोत्तम जय हिंद, कशिश जय हिंद, कविता जय हिंद, प्रशांत हेलो, शैलेंद्र हाँ भाई जय हिंद टू ऑल ऑफ यू, जय हिंद भाई। सभी लोग आ गए हैं, शुरू किया जाए, शुरू किया जाए भाई। मैम ये मार्कर नहीं है मेरे यहाँ इसमें। हाँ जी, एक्स वाई के ग्रुप का एग्जाम एक दिन में होगा। हाँ बेटा बिल्कुल तैयार हो जाओ बस आप। अब शुरू करते हैं आज का सेशन। चलो भाई, तो आपको पता है कि डेली सुबह सात बजे आप लोग वोकैबुलरी देख रहे हो ना, बहुत स्ट्रांग हो जाएगी वोकैबुलरी अगर सुबह आप सुबह आप सात बजे देख रहे हैं। आज ही क्लास में जरूर देखिएगा बेटा। चलिए तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने, बताएंगे आंसर क्या होगा। क्या कहा है उसने? कह रहा है one who does not believe in existence of God, जो भगवान के अस्तित्व पर विश्वास नहीं करता, ऐसे आदमी को, ऐसे पर्सन को क्या बोला जाता है? चलिए भाई आंसर करना बेटा, जल्दी करिए फटाफट फटाफट, शाबाश, जल्दी से बताएंगे, शाबाश जल्दी बताइए। बहुत आसान आंसर है, बहुत आसान क्वेश्चन है, जल्दी बताइए। ऑप्शन ए आ गया भाई, ए आ गया, बहुत सारे लोगों का आंसर ए आ गया भाई, बहुत सारे लोगों का आंसर ए आ गया है। और मैं चाहता हूं सब लोग आंसर करें, सब लोग आंसर करें, ठीक है। नास्तिक, बहुत अच्छे Mohit Kumar, Deepali, Purushottam, Shivansh, Sumit, very good answer. देखो बेटा, आपसे क्या कहा है कि एक ऐसा इंसान जो भगवान के अस्तित्व पर विश्वास नहीं करता, ऐसे पर्सन को क्या बोलते हैं? अथीस्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? बेटा अथीस्ट बोलते हैं। यहां पर एक वर्ड आया हुआ है, इसको तो आप नास्तिक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नास्तिक।
यहां पर एक वर्ड आया हुआ है साइनिक। बेटा साइनिक का मतलब होता है जो मानव से नफरत करता है, मानव, मानव द्वेषी। अनार्किस्ट का मतलब होता है अराजकतावादी, अराजकतावादी, ठीक है। और इगोटिस्ट का मतलब क्या होता है? अहमवादी, अहमवादी। तो यहां पर जो आपका आंसर होगा वो क्या हो जाएगा? ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर हो रही है बात आप लोगों को? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। सब लोग जल्दी जल्दी आंसर करें फटाफट फटाफट से। बेहतरीन शानदार टेस्ट है जी, लॉक कर देते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने कह रहा है गवर्नमेंट बाय द नोबल्स, जो कुलीन लोग होते हैं उनके द्वारा जो शासन होता है उसको आप लोग क्या बोलते हैं? जल्दी से कर दीजिए आंसर, पेपर में मिलेंगे ऐसे ही क्वेश्चन आपको। चलो भाई जल्दी से बताओ, अगला क्वेश्चन तुम्हारे सामने, जल्दी से बताएंगे फटाफट फटाफट। वेरी गुड, सी आंसर आ रहा है भाई, सी, सी, एरिस्टोक्रेसी। बताइए। Very good, very good, C answer आ रहा है, एरिस्टोक्रेसी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जो नोबल्स होते हैं उनके द्वारा जो शासन होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? एरिस्टोक्रेसी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? एरिस्टोक्रेसी उसको बोला जाता है, ठीक है। और आपके सामने एक वर्ड आया मोनार्की, यानी कि एक राजा के द्वारा जो शासन होता है, एक तंत्र जिसको आप लोग बोलते हैं वो होता है आपका एक, एक तंत्र, है ना, एक पावर के द्वारा जो राज्य होता है उसको लोग बोलते हैं मोनार्की। ओलिगार्की आपके सामने यहाँ वर्ड आया हुआ है, क्या है बेटा? ओलिगार्की। बताइए ओलिगार्की किसको बोलते हैं? जी जी, सलोनी चले गई क्या बेटा? प्रियांशु सलोनी को छोड़ करके पहले भाई टीचर के टीचर से पढ़ लो, ठीक है, है ना? हाँ टीचर से पढ़ लो, वो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि टीचर ही करवाएगा तुम्हारे नैया पार। आई बात समझ में? ठीक है बेटा। ओलिगार्की बोलते हैं जो अल्पतंत्र होता है ना, कम लोगों के द्वारा जो शासन होता है उसको बोला जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला वन वर्ड आपको बताना है, सॉरी सिनोनिम आपको बताना है, एट्रीब्यूट का सिनोनिम क्या होगा? नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, एट्रीब्यूट, एट्रीब्यूट का सिनोनिम। अच्छा अच्छा, सॉरी सर फ्रेंड है, okay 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 friend, okay okay, ठीक है ठीक है, समझ गया मैं, फ्रेंड है, ओके ओके ठीक है यार, सॉरी मुझे माफ़ करना ना, मैं तो तुम्हारे अच्छे के लिए कह रहा था। अब बताओ, चलो बेटा कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। अब बताओ आंसर क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जल्दी जल्दी। हाँ जी, एट्रीब्यूट क्या होगा शैलेंद्र? शैलेंद्र फटाफट फटाफट आंसर करो, बताइए। रेस्पेक्ट होगा, स्पीच होगा, प्रेज होगा, क्वालिटी होगा। बिल्कुल सही जवाब। एट्रीब्यूट का मतलब होता है विशेषता। किसको बोलते हैं? विशेषता को बोलते हैं। अगर आप ऑप्शंस पे जाओगे तो क्वालिटी राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन, एरोडाइट का सिनोनिम बताना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत बढ़िया बेटा। एरोडाइट का मतलब होता है विद्वान। किसको बोलते हैं? विद्वान को बोला जाता है, विद्वान को। अगर आप ऑप्शंस में जाते हैं तो लर्न आपका राइट आंसर यहां पर हो जाएगा। नेक्स्ट, डायरेक्शन। अब आपको बताना है अपोजिट, अपोजिट बताना है। चलिए भाई बताइए फटाफट से, अपोजिट क्या होगा? ब्लेमिश का आपको अपोजिट बताना है। परफेक्शन होगा, स्टेन होगा, डैमेज होगा या फिर डिसकलरेशन होगा। ये नीचे से हटा देता हूं मैं ना, एक सेकंड रुकिएगा, फिर दिखने लगेगा आपको ये। अब दिख जाएगा, अब दिख रहा है, अब दिखेगा। चलो बताओ, स्टेन, बहुत अच्छे। अपोजिट बेटा, जो आपके सामने वर्ड है ना ब्लेमिश, ब्लेमिश वर्ड का मतलब होता है धब्बा, कलंक। तो ये जो आपको स्टेन, डैमेज और डिस्कलरेशन नजर आ रहा है, सिनोनिम है सारे। इसका होगा अपोजिट परफेक्शन, ऑप्शन ए। ठीक है। हाँ, क्या नाम है आपका? धनवत। पीडीएफ प्रोवाइड करा देंगे, कैसे कराएंगे वो मैं आपको बता दूंगा, पहले थोड़ा सा आंसर करें। एम्यूज का आपको अपोजिट बताना है, एम्यूज, एम्यूज का अपोजिट जल्दी बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, एम्यूज का अपोजिट, एम्यूज का अपोजिट, कम ऑन जल्दी बताएं। एम्यूज का अपोजिट, बताओ बेटा क्या आंसर होगा आपके इस क्वेश्चन का? Come on. Antonym, amuse का मतलब है भाई किसी का मनोरंजन करना, किसी का मन बहलाना। अपोजिट चाहिए तो क्या होगा? बोर हो जाएगा। Option A is the correct answer of this question, A is the correct answer हो जाएगा। चलो भाई आगे बढ़ते हैं बेटा जल्दी जल्दी। अगला क्वेश्चन क्या कहा है उसने? ईडीएम बताना है। किसका? कोच पटेटो का आपको ईडीएम बताना है। बताइए, कोच पटेटो का आपको ईडीएम बताना है, बताएं जल्दी बताइए। कोच पटेटो का आपको ईडीएम बताना है। बहुत आसान क्वेश्चन है भाई, बहुत आसान, बहुत आसान क्वेश्चन। यस, कोच पटेटो का मतलब क्या होता है भाई? जो बहुत आलसी आदमी है। कैसा है? आलसी है, a lazy person. Very good, very nice. अगला बताइए, सिंपैथी की करेक्ट स्पेलिंग बतानी है। सिंपैथी की आपको करेक्ट स्पेलिंग बतानी है। क्या होगी सिंपैथी करेक्ट स्पेलिंग? बताइए, सिंपैथी की करेक्ट स्पेलिंग। हाँ जी, बी बिल्कुल सही आंसर है। क्या होगा? Option B, very good. अगला क्वेश्चन, एडवर्टाइजमेंट की करेक्ट स्पेलिंग बतानी है। What is the correct spelling of the given word advertisement? बताइए। क्वेश्चन आता है एक आपके पेपर में, पक्का क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। आपके पेपर में आपको एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा हर हालत में, ठीक है। ये चीज आपको याद रखनी है, एक क्वेश्चन पक्का है, एक क्वेश्चन पक्का मिलेगा देखने के लिए जी। क्या होगा? एडवर्टाइजमेंट, ऑप्शन इसका बी यहां राइट आंसर हो जाएगा, advertisement, correct. Next, fill in the blanks बताना है। She can play dash violin, बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, she can play violin.
She can play violin, बताएं। She can play violin, B. बेटा याद रखिएगा जितने भी इंस्ट्रूमेंट है उससे पहले हमेशा डेफिनेट आर्टिकल दा का यूज करते हैं। जितने भी आपके इंस्ट्रूमेंट हैं, इंस्ट्रूमेंट हैं या आपके आ, जितने भी इन्वेंशंस हैं उनसे पहले क्या आता है, हमेशा दा आता है। ये चीज़ आपको याद रखनी है, इन्वेंशन से पहले हमेशा दा लगाइएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला आर्टिकल का क्वेश्चन है, Ritu is dash most active girl in dash family. Next बताइए, अगला क्वेश्चन आर्टिकल का, अगला क्वेश्चन बताना है आपको आर्टिकल का, जल्दी बताएं। अगला क्वेश्चन बताना है आपको आर्टिकल का, क्या होगा जी। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। बी को लॉक कर दें, चलो बी को कह रहे लॉक कर दो, बिल्कुल। देखो ये है सुपरलेटिव डिग्री, इसका मतलब इससे पहले आना है दा, यानी कि भाई ये भी गलत और ये भी गलत। अब बचा ये और ये, अब एक फैमिली तो होता नहीं, स्पेसिफिक फैमिली के बारे में बात कर रहे हैं, वो उस फैमिली की सबसे एक्टिव गर्ल है। अगला क्वेश्चन, फिर से क्वेश्चन आपका आर्टिकल का, क्योंकि आपके एग्जाम में आर्टिकल के क्वेश्चन बहुत देखने को मिलते हैं। चलो भाई बताओ, एक और क्वेश्चन आपके सामने यहाँ आर्टिकल का आ चुका है, चलिए करिए आंसर, जल्दी से जल्दी से करें आंसर, फटाफट से बताइए। शाबाश, very good, very nice, very nice, सब लोग करें आंसर, जल्दी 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 करिए answer. Yes, A Shailendra, Mohit, Sachin, Kashish, daily इस टाइम पर आ जाया करो प्रैक्टिस करने के लिए एक बजे। Apple is dash historical novel and apple cart. अब देखो बच्चों, यहां पर अगर आप ध्यान से देखेंगे, हाँ यहां पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो उसने क्या बोला है कि जो एप्पल कार्ट है वो क्या है, एक हिस्टोरिकल नोवेल है। सब लोग करो पहले आंसर। अभी तक ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो आंसर ही नहीं कर रहे, ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो आंसर ही नहीं कर रहे। देखिए मेरे को बस दस बच्चों के नाम याद हैं जो स्क्रीन पर आंसर कर रहे हैं। बेटा आप जो बच्चा आंसर नहीं कर रहे, एक चीज इतनी याद रख लो बस कि अगर आप आज शर्मा रहे हो ना तो फिर आप हमेशा शर्माओगे, हमेशा। पेपर आएगा आपके पेपर में कॉन्फिडेंस लेवल रहेगा नहीं, शर्माने वाली आदतें रहेंगी, अरे हम तो आंसर करते ही नहीं थे, हम तो देते ही नहीं थे, हम तो देने वालों में से आंसर थे ही नहीं, तो कैसे काम चलेगा। मुझे हर बच्चे का आंसर चाहिए, जसपाल, शिवांश, एम आर मूवीज, सबका आंसर चाहिए भाई, सबका।
आ जाओ। अब बच्चों आपसे क्या कहा गया कि Apple Cart is dash historical novel. जो एप्पल कार्ट है वो क्या है, एक हिस्टोरिकल नोवेल है। तो नोवेल से पहले हिस्टोरिकल, तो यहां पर आप आर्टिकल लगाएंगे ए, ये बात तो पक्की है। तो कहां पर आ रहा है आर्टिकल ए, यहां पर आ रहा है, तो ये भी गलत, और आपका एन तो आएगा नहीं। अब या तो ये सही या तो ये सही। अब बताओ, अब बच्चों यहां पर आपसे क्या कहा गया है कि जो एक एप्पल, एप्पल कार्ट जो है वो डेफिनेट है इंडेफिनेट है, पहले बताओ मुझे, डेफिनेट है, डेफिनेट है या नहीं है? ये इसको सेब की तरह मत समझो भाई, ये हिस्टोरिकल है, हिस्टोरिकल है, ये सेब वाला नहीं है। कभी सोचो अरे ये तो सर एप्पल है, एप्पल से पहले एन लगाते हैं, हाँ वही समझ रहे हो क्या इसको? जी क्या आएगा बेटा? हाँ द आएगा, the apple cart is a historical novel. Next question, अगला बताइए। हम्म, आप बताओ अगला क्वेश्चन। अच्छा, fill in the blanks with correct preposition. The concert had to be called dash due to bad weather. खराब मौसम था इसलिए जो कंसर्ट था उसको क्या कर दिया गया? अब आप मुझे बताओ, खराब मौसम था तो जो कंसर्न है उसको क्या कर दिया गया, जल्दी बताइए। क्या कर दिया गया? कैंसिल कर दिया गया। तो कॉल ऑफ क्या यूज करते हैं? कॉल ऑफ, किसी चीज को कैंसिल कर देना, कॉल ऑफ। कहां गया भाई? ये रहा कॉल ऑफ, ऑप्शन इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन हमारे सामने, आंसर करेंगे। बिल्कुल, you will be brought dash the disciplinary panel to bring account for your behaviour. बताइए। Yes, bring in, very good very good. You will be bring in the disciplinary panel, लाने के लिए ब्रिंग इन करना, बिल्कुल सही। ब्रिंग बिसाइड नहीं होता, ब्रिंग इन होता है। ऑप्शन डी से करेक्ट आंसर हो जाएगा। The ship reach the harbour dash tenth dash June 1998। अगला क्वेश्चन फिर से आर्टिकल बेस्ड, आप बताओ। चलिए।
अब देखो उसने आपसे क्या कहा कि जो शिप है वो रीच हो गई कहां तक, कहां तक पहुंची, reach reach the harbour dash tenth June 1998। बताओ क्या करोगे आंसर इसका, बताओ जल्दी बताओ क्या आंसर आएगा आपके इस क्वेश्चन का, बताइए बेटा। क्वेश्चन आपके सामने है, जल्दी जल्दी आंसर करिए सारे बच्चे जल्दी। क्या लगाओगे, ऑन लगाओगे, फ्रॉम लगाओगे, ऑफ लगाओगे, क्या लगाओगे? देखो अगर आप ध्यान से देखें तो यहां पर हमें जो एट होता है, है ना, जो एट होता है वो किसको शो करता है, किसी भी एग्जैक्ट टाइम को या लोकेशन को। जो आर्टिकल एक्ट है, एट है यहाँ पर, वो सॉरी जो प्रीपोजिशन एट है यहाँ पर, वो किसको शो करता है, किसी भी एग्जैक्ट टाइम को या फिर लोकेशन को, एग्जैक्ट टाइम को या फिर लोकेशन को, एग्जैक्ट टाइम को या फिर लोकेशन को शो करता है। कौन करता है, एट। तो अब आप यहां पर आपको एक एक चीज मैं लिखवा रहा हूं, आपको एक एक चीज जो है वो ध्यान से पढ़नी है, फिर मुझे बतानी है कि हाँ सर सही है, ये आएगा यहां पर। अब जो इन है वो किसको शो कर रहा है, इन शो कर रहा है आपको प्लेस को भी शो करता है। किसको शो करता है, प्लेस को। ऑफ शो करता है आपका किसको, रिलेशंस को शो करता है। किसको शो करता है, रिलेशंस को शो करता है। अब मुझे बताओ, है ना, और फ्रॉम किस चीज को शो करता है, कोई भी जो पॉइंट है, मतलब कोई भी, कोई भी पॉइंट है, कहीं से कोई चीज स्टार्ट हुई है, उसको कौन शो करता है, आपका फ्रॉम शो करता है, है ना, point of start of time, किसी भी चीज का, चाहे वो लोकेशन हो चाहे वो डिस्टेंट हो। अब मुझे बताओ कि आंसर क्या होगा। सॉल्यूशन मैंने आपको दे दिया। हाँ जी बेटा, सब लोग करो आंसर जल्दी।
<clears throat> चलिए ए बताओ जल्दी। डी आंसर आ रहा है, एट आ रहा है, डी आ रहा है। फ्रॉम, बेटा फ्रॉम कैसे कर सकते हो आप, खुद सोच के बताओ। जब मैं आपसे कह रहा हूं कि जो एट है हमारा वो शो करता है किसी भी एग्जैक्ट टाइम को या लोकेशन को। The ship reach at the harbour, the ship reach the harbour dash tenth June. अब ये बच्चों क्या है, टाइम है, तो टाइम को कौन शो कर रहा है, एट शो कर रहा है। तो यहाँ पर आप क्या लगा सकते हो, एट टेंथ जून, ठीक है, डैश 1998 है ना, कब, 1998 पर। तो ऑफ क्या लगाओगे यहाँ पर आप, ऑफ, क्योंकि जो ऑफ है वो हमारा किसको शो करता है, रिलेशन को। तो आप ये कह सकते हो the ship reach the harbour at tenth of June, tenth of June 1998, ठीक है, क्लियर है बात। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन था। अब आपके सामने यहाँ पर है पैसेज, अब आपके सामने यहाँ पर है पैसेज, पैसेज का आंसर करना है आपको। पैसेज का आंसर कैसे करना है, सबसे पहले आपको जाना है क्वेश्चंस रीड करने। तो क्वेश्चन आपके सामने है, पहला क्वेश्चन ये रहा, the martyr who died for the freedom of India wanted dash. पहला क्वेश्चन आपके सामने। गुड आफ्टरनून भाई, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Sir कल हम क्लास नहीं पाए थे, ओके ठीक है। अभी आंसर कैसे कर रहे हो, पहले तो केवल क्वेश्चन, क्वेश्चन नोट करना है। The martyr who died for the freedom of India wanted, क्या चाहता था, the martyrs wanted that. Second question, screenshot लेते रहिए, स्क्रीनशॉट होमवर्क में करके लाना है आपको इसको, स्क्रीनशॉट लेते रहिए, होमवर्क में करके लाना है आपको इसको। अभी देखता हूँ इसको, ये वाला बताइए, क्वेश्चन नंबर 17, 18 बताइए आप, 18 का, 18 का, 18 का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, 18 का स्क्रीनशॉट ले लें आप सारे बच्चे जल्दी से, 18 का स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
एटीन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। शाबाश, हो गया, डन। नाइनटीन, जल्दी से बताइए, नाइनटीन आपके सामने है, नाइनटीन का स्क्रीनशॉट लीजिए, नाइनटीन का स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी से। शाबाश, very good very good very nice. ये तो अच्छा, ये नरेशन है, नहीं नहीं बेटा, ये तो नरेशन का क्वेश्चन है, तीन ही क्वेश्चन है, सॉरी माफ कीजिएगा। अब आपके सामने पैसेज है, आप तीनों क्वेश्चन को जरा सर्च करिए, आंसर करिए। प्लीज साइड हो जाओ थोड़ा सा, लो भाई साइड हो जाता हूँ, साइड हो जाते हैं, रुकिए एक सेकेंड। हम्म, ठीक है, अब बताओ, पढ़िए फटाफट से। आप सही है, ठीक है ठीक है ठीक है। हम्म, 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 हम्म। बताइए, डन हो गया बेटा? हाँ जी हाँ जी हाँ जी, अब सही है। चलो इसको रीड करते हैं, पैसेज को रीड करते हैं। केवल समझा दूंगा, आंसर आपको खुद करने हैं, केवल मैं समझाने का काम करूंगा, आंसर आपको खुद ढूंढ के लाने हैं। शैलेंद्र सर, हाँ अभी मैं उस क्वेश्चन को दोबारा देखता हूँ, दोबारा बता दूंगा उस क्वेश्चन को, पहले इसको समझा देता हूँ। देखो उसने कहा था martyr who laid down their lives for the freedom of country had a lofty vision of future. कह रहा है कि जो शहीद होते हैं, जो मार्टियर्स होते हैं, ठीक है, जो है ना, वो क्या करते हैं, अपनी लाइफ को क्या कर देते हैं, पूरा लेट डाउन कर देते हैं अपनी आज़ादी के लिए, अपने देश के लिए। और क्योंकि जो उनका एक बहुत बड़ा विजन होता है, लॉफ्टी का मतलब होता है बहुत बड़ा और बहुत ऊंचा, क्या होता है बेटा उनका बहुत ऊंचा जो है वो क्या होता है, विजन होता है। किसका, जितने भी मार्टियर्स हैं, जितने भी मार्टियर हैं, राइट। अच्छा आगे बढ़ते हैं। They wanted the nation to be free all slavery and bondage. वो उन वो चाहते थे कि जो जितने भी लोग हैं वो सारे क्या आज़ादी से, मतलब गुलामी ना करें, सारे के सारे कैसे रहें, आज़ाद रहें। They wanted an Indian in which all the communities would live in perfect harmony and in which there, there would be no high class and no low class of people. The curse of untouchability having been wiped out completely. उन्होंने एक बहुत बढ़िया बात बोली कि वो चाहते हैं कि कोई भी लो क्लास ना हो, ना कोई हाई क्लास हो, छुआछूत ना हो, सब लोग क्या रहें, इक्वल रहें, ऐसा उन्होंने कहा, ठीक है। Women would enjoy rights with man and contribute their fullest to making of a great nation. और जो वुमेन्स हैं वो एंजॉय करें अपने सारे अधिकारों का और लोगों के साथ, मैन के साथ मिलकर डेवलप करें, नेशन को ग्रेट बनाएं, अच्छा बनाएं, ठीक है। चलिए, such a vision was in, अच्छा ये वाला पढ़ो अब आप, एक अभी जो क्वेश्चन हमने डिस्कस किया है ये वाला आर्टिकल वाला, इसमें गलती हो गई हमसे, है ना। ये कहाँ था, ये आपका ये हो गया, कौन सा था ये वाला, इसको थोड़ा सा सही करना पड़ेगा यार, एक गलती हमसे हो गई, हमने ध्यान नहीं दिया यार। यहाँ पर ना ऑन भी आया हुआ है, ऑन भी आया हुआ है। एक्चुअली में जो ऑन होता है ना वो एग्जैक्ट टाइम को शो करता है, एग्जैक्ट टाइम को। कोई भी जो डेट है, कोई भी डेट है, एग्जैक्ट डे को शो करता है ऑन, है ना। क्योंकि एट, और हालांकि ये बात भी सही है कि एट जो है वो पर्टिकुलर टाइम के लिए यूज करते हैं, मगर ऑन जो होता है वो डेट के लिए होता है। यहाँ पर ऑन था, मैंने ध्यान नहीं दिया, ऑन भी दे रखा था, इसलिए आप यहाँ पर ऑन कर लीजिए और ऑफ कर लीजिए। ये तो ऑफ सही था हमारा, तो इसका आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। ये इसका आंसर होगा शैलेंद्र। इसमें आपको करेक्शन करना पड़ेगा बेटा दोबारा से, ठीक है। इसको आप सी कर लीजिएगा, हमने ध्यान नहीं दिया। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। तो कहाँ थे हम, इस वाले पैसेज पे, सेकंड वाला पार्ट पढ़िए फटाफट फटाफट, जल्दी से सेकंड पार्ट पढ़ें, जल्दी से सेकंड वाला पार्ट पढ़िए। अच्छा ठीक है ब्रदर क्रिएटर्स, आप एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप वो प्लेलिस्ट देख लीजिएगा जिसमें आपको मेरी सारी क्लास मिल जाएंगी, ठीक है भाई। ब्रदर क्रिएटर्स जो भी आपका नाम है।
ठीक है, अब आ जाइए आगे। उसने बोला such a vision was in keeping with the ancient glory of the country renowned for its splendid splendid uh, achievements in literature, art and art in literature, art and culture. We must now revitalize, revitalize का मतलब पुनः जागृत करना है ना, this ancient culture of ours with tolerance as it must had. वो कह रहा है कि हमें इस चीज को दोबारा से जगाना पड़ेगा जो हमारे शहीद सोचते थे, जो लोग हमारे लिए मर गए देश के लिए, गुलामी आज़ाद हमें कराने के लिए, उनका विजन हमें दोबारा से लाना पड़ेगा। ठीक है, ऐसा उन्होंने बोला है। If we forget to forget और cease to take pride in our noble heritage, we shall have to face severe indictment in the court of history, which is a ruthless judge and seldom spare the uh, erring people, right? अब आपको मुझे लगता है कि पूरा का पूरा पैसेज समझ में आ गया होगा। आपको क्या काम करना है, ये जो पैसेज है 16, 17 और 18, इन तीनों क्वेश्चंस के आपको आंसर कमेंट बॉक्स में करके बताने हैं। और इसके जो आंसर है वो आपको कहाँ मिलेंगे ये भी मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप इन तीनों क्वेश्चंस के आंसर चाहते हैं तो आपको एक छोटा सा सिंपल सा काम करना पड़ेगा, वो मैं बता देता हूँ क्या करना पड़ेगा आपको। बेसिकली अगर आप सारे बच्चे अभी के अभी इस क्लास को देख रहे हैं, सेशन को देख रहे हैं, तो मैं आपको बता देता हूँ कि करना क्या है आपको। हम्म, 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 हम्म। अगर आपको ये सारे आंसर चाहिए तो करना क्या है इसके लिए आपको, सिंपल है। ये जैसे आपकी क्लास चल रही है बेटा, इस क्लास के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर आपको क्लिक करना है। मैं आपको लिंक प्रोवाइड करा रहा हूँ अभी के अभी कमेंट बॉक्स में, और उस लिंक पर जाकर के आपको इस मॉक टेस्ट का पीडीएफ मिल जाएगा। ये आपको लिंक मिल गया है, ये आपको यहाँ पर लिंक मिल गया है, ठीक है। इस लिंक पर आपको क्लिक करना है और सीधा जाना है आपको, जाकर के पीडीएफ डाउनलोड कर लेनी है इस मॉक टेस्ट की, जहां पर आपको उसका सॉल्यूशन भी मिल जाएगा, साथ साथ इस मॉक टेस्ट की पीडीएफ मिल जाएगी। ठीक है, ठीक है, क्लियर है बात बेटा? ठीक है, समझ में आ गई आपको बात? समझ में आ गई आपको बात? चलो देखो, थोड़ी सी मेहनत खुद से भी करो तभी मजा आए पढ़ने का। अब आपके सामने एक क्वेश्चन है और वो क्वेश्चन है आपका किसका, डायरेक्ट इनडायरेक्ट का। इसका आंसर करेंगे सारे बच्चे। पीडीएफ के लिए लिंक दे दिया है, अभी मैं पिन कर दूंगा, क्लास के बाद दोबारा दे दूंगा, आपको जाकर के इसको डाउनलोड कर लेना। He said please please give me another chance. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
उन्नीस का बी। देखो बेटा बहुत सही, इसका आंसर क्या होगा बेटा, बी आंसर हो जाएगा। देखिए उसने जब, देखो अगर आप इस सेंटेंस को पढ़ोगे तो आपको लगेगा he said please please give me another chance, वो मतलब एक तरीके से दूसरे मौके की भीख मांग रहा है। तो हम यहाँ पर बैग वर्ड यूज करना ज़्यादा सही समझेंगे, ठीक है। ठीक है, एक तो रिक्वेस्ट होता है कि प्लीज़ है ना मेरे को चांस दे दो। अब ये दो बार प्लीज़ लाकर उसने ये बोल दिया कि वो एक तरीके से बहुत ज़्यादा जोर दे रहा है दोबारा चांस मांगने के लिए, तो यहाँ पर हम बैग का यूज़ करेंगे, राइट, ठीक है। हाँ आप सर आपकी थर्ड क्लास है, मैंने क्लास कर ली थी, ठीक है। अगर ये सर वीडियो रिकॉर्ड मिल जाए तो बेटा ले, बेटा बिल्कुल मिलेगी रिकॉर्डेड आपको वीडियो, क्यों परेशान हो रहे हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन एरर का है, इसको बता दीजिए, देन सेशन को एंड करते हैं, फटाफट से बताइए। देखो the two sisters shouted at one another. देखो बेटा यहाँ पर कह रहा है the two sisters shouted at one another. देखो जब भी बात होती है दो की तो आप यूज करते हैं ईच अदर का, वन अनदर का नहीं ईच अदर का। तो यहाँ पर क्या आएगा आपका, ईच अदर आ जाएगा, ठीक है बेटा, ईच अदर यहाँ पर आ जाएगा। क्लियर हो रही है बात? चलिए तो सेशन को मैं यहाँ पर एंड करता हूँ, वापस से आपको ये लिंक पिन, अ, आपको सेंड कर देता हूँ ताकि आप लोग इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। और बेटा आज आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया और एक बहुत ही सुनहरा मौका है, वो मैं बता देता हूँ मौका क्या है आपके लिए। अ, आप सारे बच्चों को ये बताना चाहता हूँ कि आपके लिए आज एक डबल वैलिडिटी का ऑफर चल रहा है। अगर आप सारे बच्चे, अगर आप सारे बच्चे जो है, हाँ, अगर आप सारे बच्चे जो है कोई भी अड्डा 247 का कोई भी पेड कोर्स ले रहे हैं तो उस पर आपको डबल वैलिडिटी मिल सकती है। चाहे आप एसएससी का कोर्स ले रहे हैं, चाहे आप डिफेंस का कोर्स ले रहे हैं, जितने भी हमारे महापैक हैं उन पर डबल वैलिडिटी और 77% ऑफ। मान के चलिए आप सारे बच्चे, अ, मैं आपको दिखा देता हूं मैं, जैसे भाई हम लोग अड्डा 247 पर गए, ठीक है, अड्डा 247 पर गए, हमने यहाँ पर क्लिक करा, यहाँ पर जाने के बाद मैं गया एसएससी पर। अब एसएससी पर मैं जैसे ही गया, ये मैं एसएससी पर गया, यहाँ पर मैंने देखा, मुझे मान लो मैं एमटीएस सीएचएसएल की तैयारी कर रहा हूँ या एसएससी महापैक, महापैक मैंने देखा, तो एसएससी का महापैक जिसमें आपका सीएचएसएल, सीजीएल, एमटीएस, ये वाला, ये वाला आपके लिए बढ़िया है। इसमें किताबें वगैरह सब कुछ है आपके लिए, इसको आप ज्वाइन कर सकते हो। और इसके लिए आपको क्या यूज़ करना है कोड, मान लो आप सिक्स प्लस सिक्स मंथ का ले रहे हो, ठीक है, तो आप यहाँ पर आओगे, बाय नाउ पे क्लिक करोगे और बाय नाउ पे क्लिक करने के बाद एक कोड मांगेगा, वो कोड लगाओगे वाई सिक्स फाइव थ्री और अप्लाई कर दोगे। जैसे ही अप्लाई करोगे आपको मिल जाएगा डिस्काउंट और दो हज़ार रुपये का आपको एक कोर्स मिल जाएगा एक साल के लिए, एसएससी के सारे कोर्स, बुक, किताबें, टेक्स्ट बुक, ई बुक, सिर्फ और सिर्फ टू थाउजेंड में। ठीक है गाइस, चलिए थैंक यू सो मच, जय हिंद, जय भारत।